ऐसा हम क्यों करते हैं ऐसे लिए करते हैं कि जो स्टुडेंट से बहुत सारे स्टुडेंट बैटे हैं पढ़ रहे हैं उनको कुछ दिखाना है या टीव पर हमने मुवी देखनी है बड़े स्क्रीन पर कुछ देखना है बड़े पढ़ते पर कुछ देखना है या मल्टिबल क्या करने है तो आपके पास एक तो एक computer होना चाहिए या laptop होना चाहिए वीजी अपॉड होना उसके उपर या HDMI पॉड होना या Wi-Fi होना थीन चीज़े आपके पास चाहिए तीन चीज़े आपको ध्यान में रखनी है computer या laptop लगेगा AJ Pois लैपटाप पे wejaford होना चाहिए अगर लिए से कनेकT कर रहे हो तो HDMI से कर रहे था HDMI होना चाहिए और वायफा कर रहे हैं तो दोनों भी जो Besides devices इसे computer स Mais gameplay और जिसको आप करनेकT कर रहे हैं वो करने के लिए आपको केबल लगेगी उसका एड़ेप्टर लगेगा एक से ज्यादा कर रहे तो एड़ेप्टर रहेगा और वाइफ़ाइ दोनों में इनेबल होना चाहिए इसके एड़ेप्टर कैसे रहते हैं सेटिंग क्या करेंगे आप विंडोस में जाएंगे डिट्स्टॉप पर राइट मौज बटन प्रेस करेंगे वहां पर डिस्प्ले पर आइदेंगे उन पर सेम दिखाई देगा एक जैसा। जो झाप ciao a duplicate display युट्टेंड दिश्मेड आपके डिस्प्लेश आप जो कर रहे हो दिखाई देगा है आपके अटरी EXCII गणी नहीं के कैसे रहेगी मैं आपको व्यूडियों मताता है शो ऊनली मतलब जी से आप रिले कर रहे हैं जिससे आपकी connection करा हुआ है उसी पर दिखाए देगा बागी पर कुछ भी दिखाए ने देगा शो टू, ट्री, फोर जितने भी आपने connect किये उस पर लेने के बाद में जो उनके number है जिस number से आपने connect करें है one by one उसी number पर दिखाए देगा बाकी किसी number पर नहीं दिखाए देगा कैसे करते हैं मैं आपको वीडियो में उसको पुरा दिखाऊंगा कैसे करते हैं उसको HDMI केबल, HDMI केबल में इस तरह से रही है, number पोर्ट रहेंगे, यह USB में लग जाएगी और यह जो है इससे आपके display लाएगे, display one, display two ऐसे केबल रहेगे आपकी लंबी सी, दोना तरफ से जो HDMI पोर्ट रहेगे इसको यह इस तरह से दिखाए देगे HDMI केबल की थुरवर करते हैं तो यह सब आपको requirement लगेगी और यह सारे पोर्ट उस PC में या उस monitor में या स्क्रीन में होना जरूरी है, अगर HDMI से करते हैं तो VGA adapter से तो VGA adapter में इस तरह कर आएगा आपका, यह PC में लग जाएगा और यह दोनों monitor में यह एक monitor को जाएगा, यह दूसरे monitor को जाएगा इससे आप दो monitor correct कर सकते हो एक PC को, उसके बाद में यह जो है आप इससे चार कर सकते हो, एक इसमें इन हो जाएगा और बागी सब जह हो, चार जो है display output हो जाएगा, इसके बड़न रहेंगे, अगर जो बड़न आउन करेंगे आप वो बड़न पर आपको दिखाए देगा, इस तरह से रहेंगे, चार port, चार VGA port हैं इसके अंदर में, फोर VGA port सालते हैं, और इसके बड़न बेस रहेंगे, port number के साब से इसके बड़न, जो बड़न आउन रहेंगे, वो बड़न पर आपका transfer हो जाएगा, दिखेगा, डिस्पले होगा, यह बड़न बड़न पर तीसर लोगा हो डिनेरक पर होना, दोनों एकी वायफ़िच पर होना, तो दोनों आसने दे करेक्ड होंगे, बाक आपको सेटिंग, रहेंगे हो मैं आपको सेटिंग, विंदर्स की जो केबल के लिए है, वायफ़िच सिरफ इसमें connect to wireless display रहेंगे, तसमें क्या रहा है, इसमें क्या पास होना चाहिए तो आप करेंगा दर्वाइस कैसे करों है हम क्या करने है लोग को डिस्प्ले करने के लिए लोग को बताने के लिए जा लोग कुछ दिखना उसके लिए प्रजेक्टर लगाई है यहां मेरे टीम लगाए है मुल्टिपल दिस्प्ले के अंदर में आप नंबर अप डिस्प्ले कर सका है मेरे जो है अलिंगन में एक ओड था एटीम आएगा तो उस पर लगए अजर वीजी पर करना है तो वीजी के आपको केबल लाने पड़ेगी प्रिसमी कि ने सले में स्टार्ट वीडियो में देखे स्टार्ट हुर्श के अगा लोड हो रहेगा सेम दून तरफ दिखाई देगा पासवर एंटर करा अपना पासबर कीग inter करन की सिंहा को अब स्क्रीन दिए सिम्या में सिर्णि अब इसको क्या करना पड़ेगा आपने को तो रैट मॉस प्रेसकर कि इसकी प्रपरटीज में ज ब counting on the please सबस्क्राइख कर द का दिढ़ी तुद्र इसको कर रहें ऐपर मैं एक्सपांड कर रहे है इसको जाते हैं काद मैं एक्सटेंड के अंधर में क्या होगा ँद इसके साफ एकपो सिर्फ। जिखाईगे यहा इक असफ दस्कार काम कर रहे एक इसके बाद दिस्के बाद में जो है वह सेकेंड लेता हूं इस तरह से आप लोग विंडोस की प्रापरटी में डिस्प्ले सेटिंग में जाएके सेटिंग कर सेंगा वे आपकेट शेले करake तो दूनो दरफ दरफ रहे हैं दोपलिकेट कीया मातोल दूनो दरफ दून रहे हैं-दिकार करने के बाद में तो यह प्रաपटीוב साथ थैन के बाद कहें उइं exceptional रほके हुआ मैं प्राप्रपटीस किए अ combine करेंगे साथ करने के बाद में जो टी यह निल गया हमको हमारा वायाफस अग्टा से अग्ट हो गया उधर एक्षप करेंगे दिख अप्डोर स्क्रीन एक जैसे आगा है जो अप्लिकेशन में अडर उपन किया वह आपको टेकर तो यह हमने किया है वायरेस की थिरूप वायाफस की थिरूप अब जो इधर आप एक्षिन करेंगे से अपने प्रेस करने के लाद वह डिस्प्ले सेटिंग में और स्क्रोल करें यहां पर जो हम आपने पास के अंदर वह डिप्लिकेट दुनों तरफ एक्सेंट ही की जगा दिखाया देगा जो उल्ली वन पाइले स्क्रीन पर दिखाया देगा जहां से आप क्लेक्ट हुए शो टू जो नेक्स स्क्रीन रहे है जो डिस्प्ले रहे जाए टीवी हो प्रजेक्टर हो जो टू ठीक है ऐसे हमने पाइफसे कनेक्ट है यह था आज का अपना वीडियो जिसमें हमने आपको बताया है कि किस तरह से जो है आप एक लैपटाप या एक पीसी को नमबर ओप डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हो चाए मॉनिटर कनेक्ट करें चाए टीवी कनेक्ट करें चाए पनिटर कनेक् आपके पास में दोनों जगए एक जैसे चीज़े वह पंड़एबना चाहिए HDMI होना चाहिए HDMI अदएप्टर होना चाहिए और Wi-Fi, Wi-Fi वी जो है, वो दो रहो आपको सेम लिटरों पर पर वीडियो